चलो आज एक काम करते हैं, तुम लोगों को लॉ पढ़ना और कैसे रटना इसके बारे में तुम लोगों को मैं बताती हूँ, क्योंकि मैंने, मेरी रटने की क्षमता बहुत अच्छी है। मतलब ये I am not boasting about it, but मुझे पता है और मैंने कहीं कोई चीज़ देख ली, जैसे इंसिडेंट्स के साथ कहाँ वो चीज़ रखी है, कौन से पेज नंबर का है, वो मुझे बहुत ही फोटोग्राफिक मेमोरी, मतलब वो डेवलप करी, ऐसा नहीं कि बचपन से था, वो डेवलप करा हुआ है। कैसे तो मैं तुम लोगों को बताती हूँ आज कि कैसे तुम उसको डेवलप कर सकते हो। रुक जाओ, आज ये कर ही लेते हैं क्योंकि ये बहुत दिन से ड्यू है और मैं चाहती भी थी तुम लोगों के साथ ये बात करना एक बार। देखो, सबसे पहले सिक्स पैराग्राफ, ठीक है, उस पर थोड़ा देर में आते हैं, पहले ये सुनो, स्टेप बाय स्टेप जाएंगे। सबसे पहली चीज मेथड ऑफ स्टडी क्या होनी चाहिए। जो अभी मैं तुम लोगों को कह रही थी कि जब तुम पढ़ाई करते हो, जब तुम कोई भी चीज़ पढ़ रहे हो, जैसे अभी यहाँ पे लॉ का एग्जाम्पल लेते हैं, क्योंकि मेजर लाइफ टाइम में भी तुम्हें मेजर टाइम में जब तक तुम as a C S practice करोगे बनने के बाद भी, और उसके बाद भी जब हम कुछ पढ़ने की आदत हमें हो जाती है तो फिर कोई भी न्यूज़, कोई भी चीज़ हम कहीं पढ़ते हैं ना तो हम रिसर्च करने लगते हैं, सोचने लगते हैं उस पर। तो दो प्रकार से हम उसको पढ़ते हैं। पहला, जो मैं तुम्हें कह रही हूँ कि दिसंबर एंड तक, बाद में भी कभी इस वीडियो को देखोगे तो मेरा ये कहना है कि वन मंथ के स्पैन में अभी अपनी आदत डालो as much as you can, क्या चीज़ की, रीडिंग की। जितना रीड कर सकते हो करो। तुम बोलोगे मैम रैंडम क्या रीड करें, नहीं है तो हम लोग आर्टिकल्स देते हैं, पढ़ो, इन शॉर्ट्स पढ़ो, इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ो। तुम बोलोगे मैम इकोनॉमिक टाइम्स पेपर में कुछ नहीं समझता, मैंने माना, मैं भी कभी cs foundation पास करके cs executive में थी। आई स्वेयर टू गॉड, मैं जोक नहीं कर रही हूँ, झूठ नहीं बोल रही हूँ, मेरे फ्रेंड से पूछ सकते हो, मैंने मतलब पेपर लगाया था क्योंकि तब ऐसा वाला मोबाइल नहीं था। मैं बात कर रही हूँ 2007 की, 2007-8 के टाइम की बात कर रही हूँ, जब ऐसे वाले, अ, मोबाइल फ़ोन्स ही नहीं थे। या तो हमारे पास छोटा वाला फ़ोन होता था या तो नोकिया का छब्बीस छब्बीस ऐसा टाइप के कुछ फ़ोन आते थे, वो सारे फ़ोन हुआ करते थे जिनमें ये सब टेक्नोलॉजी नहीं थी। ठीक है, एक मिनट के लिए रुकना। हाँ, हेलो, क्या? हाँ, ठीक है, तो हमें लिटरली हम लोग ना पेपर मंगवाते थे, ऑरेंज कलर का पेपर आता है इकोनॉमिक टाइम्स का, आप लोगों में किसी ने देखा ही होगा, ऑरेंज कलर का पेपर आता है, हम उसको पढ़ते थे। आई स्वेयर टू गॉड एक शब्द दिमाग में नहीं घुसता था, सारी बातें फॉरेन लगती थी, ऐसे ऊपर से बाउंसर पड़ता था, सब होता तो रहता था, अभी स्टॉक मार्केट में ये हो गया, अभी वो हो गया, बुलिश ट्रेंड, बेयरिश ट्रेंड, ये हो रहा है, वो हो रहा है, स्कैम की, स्कैम हो गया था 2007 में, इतना बड़ा राजू रामालिंगन का स्कैम हुआ था, सत्यम का केस है जो आगे आपको बताएंगे हम लोग, कुछ नहीं समझ में आ रहा 2008-9 में क्या हो रहा है, रिसेशन में जा रही थी, रिसेशन हुआ था एक बहुत बड़ा 2007-8 में इंडिया में, यूएस के एक जो बैंक था उसके फॉल के कारण, वो भी आपको सब डिस्कशन करेंगे बाद में, पर तब हम भी तो छोटे थे और गूगल भी नहीं था जिसके थ्रू रिसर्च कर सकते, तो हमने एक आदत डाली, हमारे जो टीचर्स थे उनने हमें सजेशन दिया कि पढ़ो, कुछ ना समझे तो भी पढ़ो। मेरी प्लीज़ रिक्वेस्ट है आप सबसे, डेली न्यूज़ पढ़ा करो, कुछ नहीं समझता, और हॉलीवुड बॉलीवुड की न्यूज़ नहीं बोल रही हूँ मैं, वो उसके साथ वहाँ स्पॉट हुआ, वो कहीं बीच में गए थे, ये सब न्यूज़ नहीं बोल रही हूँ मैं, बिजनेस की न्यूज़ बोल रही हूँ, बिजनेस, टेक्नोलॉजी रिलेटेड, ये सारे जो डेली पॉलिटिकल डिबेट्स देख लो, इससे ना आपको चीज़ें पढ़ने की आदत और रिटेन करने की आदत होती है। सिर्फ एकेडमिक बुक्स नहीं, एकेडमिक बुक से बाहर निकलो, स्टडी मटेरियल से बाहर निकल जाओ और देखो कि आजू बाजू देश संसार में क्या हो रहा है। इंस्टाग्राम, टिकटॉक, टकाटक, इन सब से अलग बिजनेस न्यूज़, या तो ऐप डाउनलोड करो Economic Times, Times of India, उसमें भी अच्छी न्यूज़ पढ़ो, वहाँ पे भी खराब न्यूज़ परोसी जा सकती है टाइम्स ऑफ इंडिया में। इकोनॉमिक टाइम्स तो इस प्योरली बेहतरीन न्यूज़ ऐप है, पेपर भी अगर आप हार्ड कॉपी में बात करें, और ऐप भी उसका बहुत ही बेहतरीन है। आप उसमें पढ़ेंगे, कुछ नहीं भी समझ में आता है फिर भी रीड करो। जैसे ये जो केस मैंने तुमको बताया था, कल होमवर्क में दिया था, ऐसा कोई बहुत बड़ा आरबीआई का केस नहीं था, सिंपल लैंग्वेज में बातें लिखी थी, तुमने उसको पढ़ने की कोशिश ही नहीं करी होगी, सीधे गूगल करना चालू कर दिया होगा ये सोच के कि ये हमें नहीं समझेगा, होमवर्क के लिए मिला है मतलब कुछ ना कुछ डिफिकल्ट होगा। मतलब मैं प्रिटी श्योर हूँ इस बात, बात के बारे में कि उसको पढ़ने के पहले, उसका एनालिसिस करने के पहले मोस्ट ऑफ द लोग पहले ही डर गए होंगे। ऐसा हुआ था, बाप रे केस लॉ है, कुछ तो भी दिख रहा है, डरे थे, आया था मन में ये फियर? सच बोलना, आज एकदम, आज एकदम सच वाली बात करेंगे, हुआ था? आई न्यू इट। डरने की क्या बात थी? अच्छा निवेदिता, तो फिर क्यों नहीं हो पाया, क्यों रिसर्च नहीं हो पाया, ऐसा कहाँ पे लगा कि नहीं हो पाएगा? सबके अपने अपने प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, डिस्कशन करते हैं।
जैसे सपना, मुझे जो समझ में आ रहा है तुम्हें ये लगा होगा अरे लॉ की लैंग्वेज दी हुई है ये तो मुझे नहीं ही समझेगी, ये लगा होगा, ऐसा लगा होगा। पांच छह शब्द हैं उस पैराग्राफ में डाल दिए हैं, शब्दों का मीनिंग इंडिपेंडेंटली निकालो, शब्दों का मीनिंग इंडिपेंडेंटली निकालो और उसको एक क्रमबद्ध तरीके में पैराग्राफ में बांध दो, निकल गया मीनिंग। इतना ही करना था, थोड़ा सा लैंग्वेज प्रॉब्लम हो रहा था बस। अब इस लैंग्वेज प्रॉब्लम को तुम कैसे सुधारोगे, या ये जो फियर है, अब तुम इसको ऐसा कह सकते हो, ये जो फियर है या जो लैंग्वेज प्रॉब्लम है, ये सारी चीजें किससे ठीक होंगी पता है? रीडिंग। तो ultimately we are back to the same point कि अगर हम रीड करते हैं तो हमें सेंटेंस कंस्ट्रक्शन में मदद मिलती है, सेंटेंसेस को फ्रेम करना ज़्यादा आसान हो जाता है। ठीक है, ये तो हो गई पहली चीज़ कि दिसंबर एंड तक आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वन मंथ कि आप क्या करोगे, रीडिंग की आदत डालो, विच इंक्लूड्स जो हम पढ़ा रहे हैं एकेडमिक बुक्स वो तो पढ़ोगे ही, उसके अपार्ट न्यूज़पेपर में अच्छी न्यूज़, अब वो अच्छी न्यूज़ में बिजनेस न्यूज़ भी हो सकती है, स्पोर्ट्स भी आप पढ़ सकते हो, या आप टेक्नोलॉजी, साइंस, ये सारी इंफॉर्मेशन पढ़ो, एक्सेप्ट बॉलीवुड हॉलीवुड यहाँ पे छोड़ के, यहाँ पे बहुत सेंसलेस न्यूज़ आती है। कुछ अच्छा वहाँ पे किसी स्टार ने कुछ अच्छा किया, कुछ किया तो वो ज़रूर पढ़ो, पर मिर्च मसाला वाली न्यूज़ नहीं बोल रही हूँ मैं, अच्छी न्यूज़ की बात कर रही हूँ। ठीक है, पहला ये पॉइंट हमने कवर कर लिया है। दूसरा, जब भी कभी कुछ पढ़ो, जब भी कभी कुछ पढ़ो तो ये पॉइंट मैं यहाँ आगे कंटिन्यू कर रही हूँ सेकेंड पेज में। एक जैसे मैंने तुम लोगों को पहले भी ये चीज़ बताई है, जो मेरे पहले के Students हैं, जब कोई एक चील ऊपर घूमती है अपने शिकार के लिए, ऐसे गोल गोल चक्कर लगा रही है, तो वो क्या देखती है कि नीचे गार्बेज है, गार्बेज में एक रैट है जो उसका मेन खाना है। तो वो चील क्या करती है, आजू बाजू के कचरे को देखती है क्या? नहीं। चील क्या करती है, वो सिर्फ और सिर्फ अपने रैट और रैट के मूवमेंट पे कॉन्सेंट्रेट करती है कि ये कैसा मूव कर रहा है, किधर को जा रहा है, बस उधर ही उसका ध्यान होता है, ना ध्यान इधर ना ध्यान उधर। उसके बाजू में जो कचरा पड़े रहने देना है, जो डब्बे पड़े हैं, उसको कोई मतलब नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ अपने फूड पे ध्यान दे रही है, जो है रैट और उसके मूवमेंट्स। बस हम भी जब पढ़ रहे होते हैं ना, तो हमारा दिमाग क्या करता है, स्टडी मटेरियल या कोई भी वर्ड या कोई भी पैराग्राफ को छोड़ के आजू बाजू के जितने चीजें होंगी, जितने डिस्ट्रैक्शंस होंगे, उन सब के बारे में सोचता है। जैसे नंबर वन, बाहर वाला हॉर्न बजा रहा है, कितना इरिटेट कर रहा है, पहला। घर में कुछ अगर चल रहा है, कोई और टीवी देख रहा है, मेरे को तो पढ़ाई करनी पड़ रही है, बैठ के टीवी देख रहा है। तीसरा, यार व्हाट्सएप में नोटिफिकेशन का टुड़ुंग या इंस्टाग्राम में टुड़ुंग, किसी ने आपको टैग कर दिया, आपको कोई नया नोटिफिकेशन आ गया, किसी ने अपनी फ़ोटो अपलोड कर दी, तो फेसबुक, व्हाट्सएप में या इंस्टाग्राम ये लोग क्या करने लगते हैं, प्रॉम्प्ट देने लगते हैं, right. Harshila is saying very true. ये होता है। अगर जैसे किसी का प्रॉब्लम है कि लंच में क्या बना है, तो खाना खा के बैठो। सही बात है, भूखे पेट भजन तक नहीं होते, भूखे पेट तो इंसान भगवान की आराधना नहीं कर पाता, तो पढ़ाई तो बहुत दूर की बात है, चलो माना। पर अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम है कि आपको ये छोटे मोटे डिस्ट्रैक्शंस लग रहे हैं कि इंस्टाग्राम में किसका फोटो आया, व्हाट्सएप में क्या है, हमको किसने टैग किया, ओ माय गॉड हमको तो इसने टैग किया, हमारा बेस्टी है, अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम से आप सफ़र करते हैं तो मोबाइल को करो साइलेंट और कर दो उल्टा और रख दो कहीं दूर। और या तो अब अगर आप बोलोगे मैम हमको तो मोबाइल से ही गूगल करना है, हमको तो मोबाइल से ही सब कुछ पढ़ना है, आ सकता है ये, मुझे पता है ये बहाना आ सकता है। तो अपने अंदर इतनी विल पावर डेवलप करो कि आपको इन सबसे फर्क ही नहीं पड़ना चाहिए। जैसे अभी मैं अपने फ़ोन में दिखा सकती हूँ कितने तो मैसेजेस पेंडिंग है जो जो मुझे रीड करने हैं और मैं नहीं रीड कर रही हूँ, मेरे को नहीं लगते वो ज़रूरी कि मैं उनको रीड करूँ। एक्चुअली एक एक बार में हज़ार हज़ार मैसेजेस पेंडिंग होते हैं। तुमको क्या लगता है हम लोग इंस्टाग्राम में कितनी देर के लिए जाते होंगे? हमारा भी अकाउंट है, मैं ये नहीं कह रही हूँ, फेसबुक में भी अकाउंट है, इंस्टाग्राम में भी अकाउंट है, व्हाट्सएप भी चलाते हैं। बाकी स्नैपचैट वेबचैट तो ये नहीं ना, ना मुझे समझता है ना मुझे डाउनलोड करना है, ठीक है। अब अगर मान लो तो आयुष कह रहा है मैम फोकस मोड ऑन कर देता हूँ, मतलब सोचो तुम कितने स्लेव हो गए हो मोबाइल के कि मोबाइल तुमको ये बता रहा है कि फोकस मोड ऑन कर लो। हमें खुद में इतना फोकस नहीं हो सकता क्या कि हम देखेंगे ही नहीं तेरी तरफ? दिस इज माई पॉइंट. मैं यही बताना चाह रही हूँ, इतने डिपेंडेंट क्यों हो गए हो टेक्नोलॉजी पे? ऐसा क्या है उसमें, ऐसा क्या दे देगा वो आपको? ऐसा मैं कह रही हूँ नोटिफिकेशन भी ऑफ मत करो, नहीं देखेंगे। तुमको क्या लगता है हमको नोटिफिकेशन ऑफ रहते हैं क्या? सबका वो मैसेज दिखता है, नहीं देखते वॉलेंटरली, नहीं देखेंगे हम मैसेज, नहीं देखना हमें नोटिफिकेशन। तुम भेजते रहो पच्चीस मैसेज, नहीं देखते, जाओ साइलेंट कर देंगे तुम्हारे पर्टिकुलर चैट को, आता भी रहेगा तो टुडुंग टुडुंग बजेगा नहीं। Why can't we have this attitude? क्यों नहीं हो सकता हमें ये? हम क्यों फोकस मोड ऑन करें? नहीं करना हमें। हमारे अंदर खुद के अंदर इतनी विल पावर है कि आता रहेगा फिर भी नहीं देखेंगे। अब कर लो, चार दिन पांच दिन लोग देखेंगे, मार्क माय वर्ड, छठवें दिन वो तुम्हें खुद याद करना बंद कर देंगे। दिस इज ट्रू.
आज हम लोग तुमसे बारह बारह तेरह तेरह साल बड़े हैं, तुमसे पहले से मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, तुमसे ज़्यादा बड़ा बंच है फ्रेंड्स का, प्रोफेशनल फ्रेंड्स, अपने पर्सनल फ्रेंड्स और अदर रिलेटिव्स फ्रेंड्स और बहुत कुछ। पर हमको तो इतना कोई डिस्टर्ब करे, हमने इतना किसी को पावर दे ही नहीं रखा है। क्यों ऐसा हो रहा होगा? और आपके दस फ्रेंड्स में आप इतना डिस्टर्ब हो रहे हो कि फोकस छूट रहा है पढ़ाई से। वो चीज़ जो तुम्हारा करियर बनाने वाली, मुझे एक ही चीज़ समझ रही है, करो मटर गश्ती करो, कोई बात नहीं, पर जब मस्ती करो ना तो फिर सिर्फ मस्ती करो। ऐसा हुआ कि कभी कोई पार्टी में गया है, बस तुम लोग डांस वांस कर रहे हो, हाँ पार्टी वार्टी चल रही है, अचानक से तुम्हारे दिमाग में आया अरे यार कंपनी लॉ का वो सेक्शन तो कितना बढ़िया है। कभी ऐसा हुआ आज तक? हुआ? नहीं हुआ। ये कभी हुआ कि मस्त खाना वाना खा रहे हैं और खाना खाते खाते याद आया यार सिक्योरिटीज लॉज में ना वो जे आई जी एल में वो नॉसिटर सॉसेस तो गजब है, क्या इंटरप्रिटेशन का रूल है, ये हुआ कभी? तो जब मस्ती के टाइम पे तुम पढ़ाई के बारे में नहीं सोचते हो तो पढ़ाई के टाइम पे मस्ती के बारे में क्यों सोच रहे हो? सिंपल सा हिसाब है। एक ही चीज मेरे को समझती है, तुमसे ज्यादा किसी और को तुम्हारे ऊपर पावर नहीं होनी चाहिए, खत्म बात। अगर आपको कोई बोल भी रहा है, आपका अगर पढ़ाई का टाइम है और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि चलो कहीं जाना ज़रूरी है, बहुत दिनों बाद कोई फ्रेंड आया है, कोई फ्रेंड आई है, आपने, आप उस, आपने उससे मुलाकात करी, पर मेक श्योर कि आप वो टाइम कॉम्पनसेट करेंगे दिन में अपने, वो टाइम आप कॉम्पनसेट करके काम या पढ़ाई तो कर ही लेंगे। समझ में आया? पहली चीज़। दूसरी चीज़, जब आप पढ़ाई कर रहे होते हो, कोई भी चीज़ पढ़ रहे होते हो, या जैसे मैं कहूँ कई बार ऐसा होता है कि घर में कहीं नारियल तेल का डब्बा रखा है, कोई लाइटर रखा है, कोई एक ऐसी चीज़ रखी है, कोई ड्रेस रखी है जो आपको ने एक बार देख ली। मेरे साथ तो ये होता है कि अगर मैंने उसे वहाँ देख लिया तो मैं फिर नहीं भूलती। एक बार में ही इतने कंसंट्रेशन से कोई चीज़ को जब आप कहीं रख रहे हो, देख रहे हो, इतना कंसंट्रेशन और इतने काम डाउन रहो कि आप फिर उसे भूल नहीं सकते। ये मुझसे तुम लिख के ले लो, तुम इस चीज़ को प्रैक्टिस करना चालू करो, पंद्रह दिन बाद तुम मुझे थैंक यू बोलने आओगे, मेरे, मेरे से शर्त लगा लो। एक महीने, चलो एक महीने दिया, एक बार जब, जब भी कोई चीज़ पढ़ रहे हो, चलो देखने में छोड़ दो चीज़ों को, जब पढ़ रहे हो ना तब जितनी नॉनसेंस वाली चीज़ें हैं ना तुम्हारे दिमाग में आती हैं, सब बाहर निकाल दो। किसी ऐसा सोचो कि दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं है जो इस एक टाइम में तुम्हें अब डिस्टर्ब कर सकती है। एक बार ऐसा मेरे लिए दिसंबर एंड तक करके देखो, 2021 जनवरी में तुम सच में मेरे को थैंक यू बोलने आओगे कि मैम ये हमारे दिमाग की पावर कुछ बढ़ गई है। मैग्नेट की तरह खींचोगे पता है चीज़ों को।
मेरे से शर्त लगा लो, क्योंकि ये मैंने अपने ऊपर आजमाया हुआ है। करो और फिर मुझे बताना। दिसंबर 2020 तुम सिर्फ यही करो कि जब भी कोई चीज़ पढ़ रहे हो, जैसे मान लो पढ़ने बैठे, अब जब पढ़ रहे हैं ना, पढ़ने के पहले सब काम निपटा लो, खाना भी खा लो, वॉशरूम भी हो आओ, घर वालों से भी बात कर लो, दोस्तों से बात करनी है, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड जो करना है तुम्हें एक बार का निपटा लो। और अब बोल दो कि दुनिया के लिए अब तुम्हारा स्विच ऑफ मोड चालू हो गया है, अब तुम सिर्फ अभी अपने ऊपर और अपनी पढ़ाई पे कॉन्सेंट्रेट करने वाले हो। एक महीना इस आदत को डेवलप करो, प्रैक्टिस करके देखो डेली बेसिस में। तुमको ना पेज नंबर के साथ ना याद हो गया तो मेरा नाम बदल देना। जैसे तुम जब ऐसे पन्ना पलटोगे तो तुम्हें याद आएगा आंसर, अच्छा इस साइड वाले पेज में इस साइड को राइट अलाइन था, ये याद तो आ रहा है, भले ही एक्सप्लेनेशन थोड़ा याद आने में टाइम लगेगा, पर कंसेप्ट में ना हेडिंग ऐसे बोल्ड दी थी मैम ने, वहां पे ना ऐसे लिखा था और उसके बाद फिर मैंने पढ़ा था, हाँ ये वाला एग्जाम्पल था, ऐसे याद आता है। फिर मतलब तुमको पेपर में ऐसे याद आएगा कि अच्छा हाँ मैंने इसका रिप्लाई किया था, फिर मैम ने ये वाला जोक मारा था और फिर इससे हमको ये आगे आंसर बन गया था, ऐसे याद आने लग जाएगा। इतना इसको हम कहते हैं फोटोग्राफिक मेमोरी। कुछ देखा और click, हमने कुछ चीज़ देखी और उसको click हो गया, उसको कहते हैं फोटोग्राफिक मेमोरी। देखे और हमको चीज़ें याद हो जाती हैं। ऐसा होता है, ह्यूमनली इट इज पॉसिबल. दुनिया में पहले भी ऐसे बहुत लोग रहे हैं, हमारे देश से विवेकानंद जी जैसे लोग, महान लोग रहे हैं जो देख के याद कर लेते थे। मैं उतना नहीं कह रही हूं, पर इतना तो हम कर ही सकते हैं कि जब हम कंसंट्रेशन से किसी चीज को करें ना, फुल कंसंट्रेशन से। एक और चीज मैंने देखी है Students में, पढ़ते पढ़ते, ये पढ़ने के दौरान चल रहे हैं, हाँ ध्यान से सुनना, सब लोग एक्टिव हैं, सुन रहे हैं ध्यान से। अब क्या होता है, एक और चीज सुनना है, तुम्हारे बैक ऑफ द माइंड क्या चलता है, क्योंकि हम भी कभी स्टूडेंट थे, हम भी कभी स्टूडेंट थे, क्या करते हैं, यहाँ पढ़ रहे हैं, हाँ मान लो ये पढ़ाई चल रही है ना, रटने के टाइम पे ना अपन ऐसे हिलने लगते हैं, पता नहीं यार ये मैं अभी रट तो रही हूँ पर मुझे ये याद हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कहीं पेपर में आ गया तो मेरे को याद आएगा कि नहीं आएगा, अरे यार पता नहीं बहुत टेंशन हो रहा है, चलो हाँ फिर आगे रटना चालू कर दिया। ये करते हो? सबके साथ होता है, सब बताओ जरा, मेरे एक बार बताओ मेरे को ये वाला पॉइंट होता है ना, गलत करते हो। क्या हो रहा है सिर्फ इतना समझ के देखो। मेरा भैया मुझे हमेशा बोलता है कि खुशबू, मतलब मेरे घर का नाम खुशबू है, आदित्य, एक तो अगर एक साथ इतने सारे टैब खोल लेगी गूगल क्रोम में, एक कंप्यूटर में, लैपटॉप में, ये भी खोल ले, ये भी खोल ले, ये भी खोल ले, तो क्या होगा, ये रैम बिजी नहीं हो जाएगा लैपटॉप का। वैसे यहाँ पे भी तो है, दिमाग में इसके अलावा सारे थॉट्स आ रहे हैं, कब तो एग्जाम होगा, कब क्वेश्चन आएगा कि नहीं आएगा ये पता ही नहीं है। हमने मान लिया, ये जाकिर खान वाला है, ऐसा हो चुका, हमने ये मान लिया कि क्वेश्चन आ गया, हमको वहां नहीं बन रहा, तो जब पहले ही हार मान ली है तो तो नहीं याद आएगा। पढ़ते टाइम पे तुम्हें ये सोच रहे बोली कौन रहा है कि याद आएगा कि नहीं आएगा, अरे यार मेरे को तो ना एकदम समझ में नहीं आ रहा ये वाला क्वेश्चन, मेरे को तो लग रहा है ये तो नहीं बन रहा, पक्की बात हो गई, ये नहीं याद आएगा, बहुत डिफिकल्ट है। पहले ही कह दिया ना, पहले ही आपने दिमाग को ये प्रिपेयर कर दिया कि ये चीज डिफिकल्ट है और मुझसे नहीं होने वाली है। ब्रेन हमारा बहुत ही बदमाश है, ब्रेन ने कहा ओके, वो तो जीनी जैसा है। हमारा ब्रेन बहुत पावरफुल होता है, बहुत पावरफुल, एक्चुअली बहुत पावरफुल होता है। जो कहते हैं ना कि पूरा ये यूनिवर्स कंस्पायर करता है, जिस चीज को हम सोच लेना कि हो के रहेगी वो होती है। अब तुमने पहले ही कह दिया डिफिकल्ट है, नहीं याद आएगा, जिस चीज में पहले ही नो नहीं लगा दिया गए, अब आपको सच में याद नहीं आएगा, क्योंकि you were always doubtful about that. ऐसा होता है। तो पढ़ते टाइम पे मेरी दरख्वास्त है आप लोगों से, आप लोगों को ऐसा कुछ नहीं सोचना है, सिर्फ क्या करना है, उस एक पॉइंट ऑफ टाइम में मस्त अपने नोट्स बनाओ। मैं नोट्स बनाते टाइम पे कितना मजा आता है, अलग अलग पेन यूज करो, हरी पेन, लाल पेन, ब्लैक पेन, ऐसे हाईलाइटर के साथ मस्त लेके बुलेट पॉइंट में पूरे कंसंट्रेशन से उस नोट्स या जो भी हम तुम्हें पढ़ा रहे हैं उसे पढ़ो, याद करो, अच्छी तरह देखो, हाँ ये पॉइंट है, उसके साथ कुछ इंसिडेंट्स रिलेट कर दो, कोई एग्जाम्पल्स रिलेट कर दो, एक ऐसी हंसी की चीज रिलेट कर दो जिससे तुम्हारा दिमाग खुश होता है। जब दिमाग खुश होता है, ब्रेन हैप्पी रहता है, तो वो अपने बेस्ट पॉसिबल वे में फंक्शन करता है। हम इसके अलावा करते क्या है, निगेटिविटी, नहीं होगा याद आएगा यार, ना ये नाखून चबाया दो बार, फिर होगा नहीं आ रहा यार, पता नहीं क्या होगा, सर पकड़ के बैठ गए, हो गया खत्म, एंड ऑफ द डिस्कशन। ये होता है। तो ये नहीं करना है। <laughs> आते हैं ना लोग नाखून काटने बैठते हैं ना, यही नहीं करना है। ये ना लिख लेना कहीं, ये पॉइंटर्स जो तुमको बता रही हूँ ना, सुंदर तरीके से लिख के चिपका लेना दीवार में, और रोज आते जाते एक बार याद करना। और मेरा ऐसा वाला शक्ल बना देना, ऐसी ऐसी वाली शक्ल बना देना मेरी, ये ऐसा सींग लगा के, ऐसे बदमाश लोग नहीं होते हैं ऐसे, ऐसा वाला फोटो बना के चिपका देना। जब आते आते दिखेगा अरे हाँ ये फिर बोल रही है यहाँ बैठ के दीवार में। पर ट्राई दिस, तुम लोगों का रिटेंशन पावर देखना कितना बढ़ जाएगा। कुछ Students हैं जो अभी भी एडेड हैं इस चैट में, जिनका मुझे पता है ये प्रॉब्लम है, I know, उनकी ये प्रॉब्लम है, इस चक्कर में याद नहीं होता। और कुछ की रिटेंशन पावर बहुत अच्छी है, क्यों? क्योंकि वो इस, इन सब चीज़ों से फाइट करके ओवरकम कर चुके हैं। हमें क्या बनना है? वो चील बनना है। ऊपर उड़ते रहेंगे, अपने सिर्फ अपने किसको देख रहे हैं, शिकार को देख रहे हैं कि हाँ ये इसको पकड़ना है हमें, बस। उसके अलावा क्या चल रहा है आजू बाजू, चील ये सोचती है अच्छा हाँ देखो बाजू में पन्नी पड़ी है, उड़ते उड़ते हाँ देखो वहाँ एक डब्बा पड़ा है सेरेलेक का, अच्छा यहाँ तो हॉर्लिक्स का डब्बा भी पड़ा है, ऐसा होता है क्या? ऐसा सोचती है चील। चील क्या करती है, सिर्फ अपने शिकार को देखती है, लेती है, उड़ के चले जाती है, खा लेती है, मस्त खुश हो जाती है। हमको भी वही बनना है, ठीक है। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अब चील बनते बनते बिकमिंग, एक लिखी थी मिशेल, मिशेल ओबामा ने बिकमिंग, एक हम लोग बना रहे हैं बिकमिंग पार्ट टू। एक और चीज़ करोगे, जब तुम कोई पैराग्राफ पढ़ते हो, जब तक तुमको लैंग्वेज पे कमांड ना आ जाए तब तक तो आप पैराग्राफ को पूरा पूरा पढ़ोगे। पर जब हम रिवीजन करते हैं ना, जब हम कोई चीज़ दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार पढ़ रहे हैं, तब जो एक्स्ट्रा के वर्ड्स होते हैं ना, इफ एंड बट, इधर उधर, एट, सो, इन सब चीज़ों को छोड़ते चल देना पड़ता है। जैसे जब हम रिवाइज कर रहे होते हैं तो मान लो एक पैराग्राफ है, ये मान लो एक पैराग्राफ है, ठीक है, ये इसमें लाइंस लिखी हुई हैं, सपोज ये हाइपोथेटिकली ऐसा अज्यूम करो, ठीक है, ये लाइंस लिखी हुई हैं। तुमको क्या करना है, इस पैराग्राफ में से जो क्रक्स है वो कहीं पे एक कॉपी में, या तो अगर आपके मॉड्यूल, अ, स्टडी मटेरियल आ गए हैं तो स्टडी मटेरियल में कॉर्नर पे ना वहीं पे लिख लो, ऐसे एक छोटे-छोटे पॉइंटर्स, या जैसे जो हम नोट्स भी आपको देंगे उन नोट्स में भी आप अपने रेफरेंस के लिए, एक बहुत अच्छी एक बुक पढ़ी थी मैंने, इवन रेनन मार्टिन में भी और, और भी अदर बुक्स में मैंने एक चीज़ पढ़ी थी, किताब के साथ को सिर्फ पढ़ो मत, किताब के साथ बात करो। तुमको लगेगा मैम आज इधर कुछ इनने सुबह सुबह चाय में कुछ मिला लिया है, आज इधर उधर की बात कर रही है मैम, इधर उधर निकल ली है। पर मैं सच बता रही हूँ, किताब को ना सिर्फ जो यहाँ पे रीडर्स एडेड है, जो बुक, बुक बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, नॉवेल्स वगैरह पढ़ते हैं, कुछ को तो मैं जानती हूँ कि जो नॉवेल्स के पीछे ऐसे पागल हैं, वो सिर्फ देख नहीं रहे होते, पढ़ नहीं रहे होते हैं, वो किताब से बात करते हैं। एक्चुअली हम बात करते हैं, कोई नॉवेल पढ़ते हैं तो अच्छा इसके साथ ऐसा हुआ, अच्छा ये हो रहा है, ठीक है, पेंसिल लेके, इनफैक्ट विशेष ये बाद में बताऊंगी, अभी मेरे को डिस्टर्ब मत करना बिल्कुल भी, मैं एक सेशन ले रही हूँ, अच्छा ये मेरे को बीच में फ्लो को तोड़ो मत। कि आप जब कोई किताब पढ़ते हो, मैं जब कोई अदरवाइज कोई नॉवेल भी पढ़ती हूँ तो मैं पेंसिल लेके बैठती हूँ और पेंसिल में लिखते चले जाती हूँ कि मुझे ये चीज़ अच्छी लगी, मुझे यहाँ पे ये पॉइंट अच्छा लगा, ये कोई नया वर्ड आया जिसकी जिस जो मैं अपनी वोकेबलरी में ऐड कर सकती हूँ। ऐसा ही तुम अपने स्टडी मैट के साथ भी करो, जो तुम्हें नोट्स मिल रहे हैं उसके साथ भी करो।
और भी कहीं पे कोई किताब पढ़ रहे हो, कोई मैगजीन पढ़ रहे हो, कोई न्यूज़ आर्टिकल पढ़ रहे हो, तुमने देखा होगा दादाजी लोग, नाना जी लोग, हमारों की आदत होती थी, वो पेन लेके बैठते थे। अखबार में भी कोई चीज़ आती थी तो गोला कर लेंगे, शब्दकोश बना रहे हैं या कुछ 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 उसके साथ पढ़ते थे। तो खाली वो पढ़ना ही नहीं होता था, वो उसके साथ बात करना भी होता है पूरी तरह से इन टोटलिटी जब आप उसको एब्जॉर्ब कर रहे हो। समझ में आया? तो आज ये तीन चीज़ तो तुमको करनी ही है। सबसे पहला, दिसंबर एंड में एक मंथ सिर्फ और सिर्फ रीड करो, रीडिंग की आदत डालो। अब थोड़ा सा मैच्योर हो गए हो, बड़े हो गए हो, अब तुमको ये फ़र्क समझ में आ गया होगा कि इंस्टाग्राम और फेसबुक में जो फ्रेंड्स होते हैं वो सिर्फ नाम के होते हैं। उनको कल के दिन एक स्टेटस अपडेट किया कि आओ भैया यहाँ पे मैं अभी अर्जेंट में हूँ, तो आधे ज़्यादा बहाना देके भग जाएंगे, जानते भी नहीं होंगे कुछ, तो पता नहीं कौन है। मैं ही मैं ही अपने इंस्टाग्राम और फेसबुक में जो लोग मुझे फॉलो करते हैं, अगर तो मैं आधे लोगों को नहीं जानती हूँ, आधे ज़्यादा को नहीं जानती हूँ। फिंगर टिप्स में होंगे जो लोग जिनको मैं सच में पर्सनली जानती हूँ कि ये क्या है क्या नहीं और मैं किससे मदद मांग सकती हूँ। तो अपने रियल दोस्तों, अच्छी बात लिखी, books are your best friends. Actually इसका मतलब ये नहीं कि ह्यूमन कॉन्वर्सेशन ज़रूरी नहीं है, ऐसा नहीं समझना है कि एक कमरे में बैठ के चुप हो गए बस कोने में बैठ गए आप, ऐसा नहीं कह रही हूँ। आप आपस में भी जब दोस्त लोग बात करते हो, जैसे आप सब भी अब एक दोस्त हो गए हो, सब लोग जितने भी लोग एडेड हैं, एक सेशन चल रहा है, कोई एक अच्छी किताब पढ़ो, उस पर डिस्कशन करो, एक दूसरे के साथ बात करो ना, एक दूसरे के साथ फ्रेंड्स हैं आप, बात करो। जो लोग नियर विसिनिटी में रहते हैं आप लोग बात करो, कोशिश करो इंग्लिश में बात करो, ये भी कर सकते हो। बुक से जो तुम्हें समझ में आया, तुमने कोई किताब पढ़ी, उसको लिखो और उसका जो जो भी तुम्हें क्रक्स में समझ में आया उस किताब में मुझे लिख के भेजो, मैं चेक करूंगी, मुझे तो बहुत पसंद है ये काम, मैं एक्स्ट्रा टाइम निकाल के तुम्हारे लिए उसको चेक करके भेज दूंगी। जैसे मान लो अगर यूट्यूब में ये वीडियो जाता है और इसमें कमेंट में किसी ने कुछ लिखा अच्छा, वहाँ पे कमेंट करो, लोगों के साथ बातचीत करो, उससे भी इम्प्रूवमेंट होता है। आधी प्रॉब्लम यही होती है कि या तो हम झिझकते हैं या तो हम खुल ही नहीं पाते हैं कभी बात करने के लिए, ना बुक से बात कर पा रहे ना लोगों से बात कर पा रहे। और company secretary बनने के बाद या कोई भी प्रोफेशनल बनने के बाद ये तो नहीं हो रहा। डॉक्टर को इलाज पता है पर डॉक्टर बोल ही नहीं रहा है, झिझक रहा है बोलने में, नहीं मैं नहीं बात करूंगा। लॉयर को पता है कौन सा सेक्शन लग रहा है पर बात नहीं करूंगा। वो अगर ना बोल पाए तो उनका प्रोफेशन चल पाएगा किसी भी प्रोफेशनल का? नहीं। तो रीडिंग और अपडेटिंग, अपने आप को अपडेट करते चलो। अब ये हो रहा है, अब संसार में ये हो रहा है, दुनिया में ये हो रहा है, जो भी अच्छी चीज़ें तुम्हारे आजू बाजू हो रही हैं और जो भी घटनाएं घटित हो रही हैं, ठीक है। सेकेंडली, क्या बनना है हमें? चील बनना है। क्या बनेंगे हम लोग? चील। सिर्फ जो हमारा शिकार है उस पर कॉन्सेंट्रेट करना है, जो हमें पढ़ना है, जो हमें याद करना है, जो हम चाहते हैं। और एक और बात याद सुनना, जब हम कोई मूवी देखने जाते हैं, ठीक है, तुम्हें हो सकता है बोर लग रहा हो, पर पाँच दस मिनट सुन लो, अच्छी बात पता चलेगी। मूवी देखने गए, मूवी में कैसे बैठते हैं अपन? ऐसे भाई चलो आज तो आज कुछ अच्छा होने वाला है मूवी में, आए हैं मूवी देखने। हमें मूवी का हर एक सीन, गाना भी ऑटोमेटिकली याद हो जाता है, तीन चार बार सुन के याद हो जाता है, या मूवी का क्रक्स समझ में आ जाता है कि हम मूवी देखने गए, बड़ी फालतू मूवी थी यार, पूरे पैसे वेस्ट हो गए, क्या हुआ शुरुआत में, ये हुआ ये हुआ ये हुआ, खत्म हो गया। कुछ मूवीज ऐसी होती है, क्या बेहतरीन मूवी था, क्या डायरेक्शन था, यहाँ से ऐसे एक्शन सीन था, फाइट का सीन था, हॉरर मूवी, कसम से डर लगा भाई, एक बार तो ऐसा लगा यहीं पे बैठा हुआ है भूत, ऐसा भी लगता है। क्यों आपको पूरी स्टोरी लाइन याद हो जाती है? आप तो वहाँ पे खाली ऐसे हाथ फोल्ड करके ऐसे ही बैठे थे, पर आपने कब इतना ध्यान से नोटिस कर लिया कि मूवी में डायरेक्शन भी अच्छा था, फाइट सीन भी अच्छा था, एवेंजर्स के लिए एकदम पागल हो रहे लोग, ऐसा क्यों होता है? क्यों? क्योंकि उस समय आपका माइंड फ्री रहता है और आप फ्रीली सारी बातों को अपने दिमाग में एब्जॉर्ब कर रहे होते हो, आप उसके लिए एफर्ट नहीं कर रहे होते हो। समझ रहे हैं सब लोग? आप उस समय एफर्ट नहीं डाल रहे होते हो तो आपको आधी चीज ऑटोमेटिकली याद हो जाती है। बस यहाँ पे भी दिमाग को बिना स्ट्रेन किए अगर पढ़ोगे ना, चीजें आसानी से याद हो जाएंगी। यही क्रक्स है, यही रामबाण, यही तरीका है सबसे अच्छी तरह कोई चीज याद करने का। दिमाग को ऑक्यूपाई मत करो, ऐसा मत सोचो तेरे को एफर्ट डाल के ये करना है वो करना है इतना याद करना है, मत करो कुछ, इसको बर्डन, बर्डन मत डालो उसके ऊपर। सिर्फ और सिर्फ फ्री माइंड से जो आ रहा है उसे एब्जॉर्ब करते जाओ, एक्सेप्ट करते जाओ। Let the mind accept it. Exactly, brain is receptive when it's relaxed. जब आप रिलैक्स रहते हो ना तो वो सारी चीजें एब्जॉर्ब करता चला जाता है, एक बहुत अच्छा रिसीवर की तरह एक्ट करता है, सब चीजें वो संभाल के रखता है और सही पॉइंट ऑफ टाइम आने पे अपने आप तुम्हें वो रिफ्लेक्ट बैक करता है कि अच्छा ये इसका आंसर है, ये होना चाहिए था। नहीं, मैंने इतनी डिग्रीज ली हैं, मेरी बात मान लो एक बार, इतना पढ़ा है, गोल्ड मेडल लेके आई, मैंने सच में इतनी पढ़ाई नहीं करी थी, सिर्फ और सिर्फ क्योंकि इकोनॉमिक्स से मुझे प्यार है। तुम लोगों को पता ही है इकोनॉमिक्स में पढ़ाती भी हूँ, मुझे प्यार है बस उस सब्जेक्ट से, बस प्यार है इसीलिए जो जहाँ इन्फॉर्मेशन इकोनॉमिक्स के बारे में होती है मेरे दिमाग में चलती चली जाती है, मैं उसको बस पढ़ती हूँ, एब्जॉर्ब किया, पढ़ा, एब्जॉर्ब किया। बीकॉम के टाइम से ये लत लगी हुई है मुझे। जब बीकॉम के टाइम पे ऑर्डिनरी लोग ये सब पढ़ रहे होते थे गाइड, मैं के के डेविड की बुक पढ़ रही होती थी। मुझे क्या कुछ, मुझे पता है मुझे कोई फायदा नहीं होने वाला था बीकॉम के लिए, बस मजा आ रहा था, ब्रेन को मजा आ रहा था, बस रिसीव करते जा रहे थे, ब्रेन को खाना मिल रहा था और ब्रेन खुश खुश था, बस रिलैक्स थे, तो सब इन्फॉर्मेशन चली गई। तो जब मैंने एमए किया तो गोल्ड मेडल के लिए मैंने कोई बहुत मेहनत नहीं करी, क्योंकि मेरी इन्फॉर्मेशन इतनी ऑलरेडी स्टोर्ड थी कि सही समय में ब्रेन ने सारी चीज़ें एग्जाम पेपर में सामने रख दी कि अच्छा ये इसका आंसर होना है।
उसी तरह जिस तरह कोई मूवी की स्टोरी जब हमसे पूछता है तो हम उसको बता देते हैं, हाँ पहले सीन में ये हुआ, एंट्री ली हीरो ने, फिर हीरो दौड़ते दौड़ते बड़ा हो गया, फिर ये हो गया, फिर वो हो गया, फिर हीरोइन मिल गई, फिर गुंडा आ गया, फाइट हुआ, सीन हुआ, फिर ये हुआ, फिर मूवी खत्म हो गई। क्योंकि ब्रेन रिलैक्स था, जो आपके सामने फेंका गया वो उसने क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। समझ में आया? तो एक तो ये आदत डालनी है कि नोटिफिकेशंस, इंस्टाग्राम, इन सारी चीज़ों को समय दो, पर इतना समय मत दो। देखो, एक मैं हमेशा एक बात कहती हूँ मेरे सारे स्टूडेंट से, हमारे यूज़ करने के लिए ये चीज़ें बनी हैं, ये हमें यूज़ करें ये गलत है। समझ रहे हो क्या कह रही हूँ? कहाँ है सब लोग? आप इनको यूज़ करोगे, ये आपको यूज़ करें, इतनी पावर इनको मत दो। समझ में आ रहा है? लिख लेना, मैं सही बता रहा हूँ, लिख के चिपका लेना। Don't let them use you. हम उसे यूज करेंगे, हमारा जब मर्जी हम इस्तेमाल करेंगे, नहीं मर्जी है तो नहीं यूज करेंगे। समझ रहे हो? इसलिए उनके स्लेव मत बन जाओ। पहली चीज, समय दो, पर उतना ही जितना वो तुम्हें रिलैक्स कर रहे हैं। जितना तुम्हें ऐसा लग रहा है अब एंटरटेनमेंट की जरूरत है, चलो हाँ थोड़ा इधर उधर घूम के आ जाते हैं, कुछ मीम मीम पढ़ के हंस हंस के आ जाते हैं, वापस आ गए। समझ में आया? और उसके अलावा भी जब आप पढ़ रहे हो तो आपको क्या करना है, दिमाग में ये हमें याद होगा कि नहीं होगा, पेपर में आ गया तो क्या होगा, ऐसा हो गया तो क्या होगा, ये सारी चीज़ें तुम्हें इम्पैक्ट नहीं करनी चाहिए जब आप किसी पीस ऑफ इंफॉर्मेशन को पढ़ते हो। ठीक है? लॉ का हवा बना के मत पढ़ो कि लॉ है, लॉ है, लॉ है, ऐसा करके नहीं पढ़ना है। That is just a piece of information. Information दी है, एब्सॉर्ब कर लेनी है। तुम कहोगे मैम आज तो आपने तो पढ़ लिया, आपकी डिग्री तो आ गई, आप तो आसानी से कह सकते हो। अरे बेटा हमने तो क्या मेहनत करी होगी ना, तब तो इतने रिसोर्सेज भी नहीं थे एक्चुअली कि जहां हम रिसर्च कर सके। डिक्शनरी में मीनिंग ढूंढने पड़ते थे, गूगल करते साथ या ओके गूगल बोल के भी आंसर नहीं आता था। तो सोचो मेहनत हमने भी करी होगी हमारे टाइम पे, वो बन बन के कर करके ही आज मैं तुम्हें ये एडवाइस दे रही हूँ और इसको मान लेना। एक्चुअली तुम लोग अपने में फ़र्क देखोगे 20 दिन के अंदर, 15 डेज से 30 डेज के अंदर अपने आप में ट्रांसफॉर्मेशन देखना अपने ब्रेन का, कि एक लिमिट के बाद ऐसा होने लगता है जैसे मेरे साथ हुआ था, मैं जहाँ जो चीज़ देखती थी मुझे याद हो जाती थी। तो मतलब ऐसा होता है मेरे साथ, ये ट्रू है, तुम कभी मेरे घर वालों से पूछ सकते हो ये, या जो हमारा स्टाफ है उससे पूछना, मैम वो, या घर वाले जब अगर बुला रहे हैं, अगर कोई स्टाफ में बुला रहे हैं, मैम वो चीज़ कहाँ रखी है, हाँ ये वाला मार्कर जो है वो बोर्ड के नीचे जो डस्टर है उसके राइट हैंड साइड में रखा हुआ है, ऐसे याद होता है फिर।
Exactly, there is no substitute for hard work. मैंने परसों भी तुम्हें एक फोटो भेजी थी छोटी सी कि हार्डवर्क करना ही पड़ेगा, और अगर दिमाग को ट्रेन कर दिया ना तो ब्रेन खतरनाक तरीके से रिएक्ट करता है। मतलब ऐसे, और जैसे मुझे एक और सन की गिरी है मेरे साथ, मैं ना ये याद कर लेती हूँ, मैं याद जानबूझ के नहीं करती हूँ, अपने आप याद हो जाता है मुझे। नंबर प्लेट में जो नंबर्स नहीं होते हैं गाड़ियों के, वो याद हो जाते हैं। जैसे मुझे पता है कि मेरी सोसाइटी में टू एट टू सिक्स किसका नंबर है, नाइन फोर वन फाइव किसका नंबर है, टू फोर सिक्स वन किसका नंबर है, ये याद हो जाता है। अब मैं कोई एफर्टलेसली होता है, ये कोई एफर्ट नहीं करना पड़ता। जो स्टाफ में और लोग हैं या मिधास सर बोलते हैं अजीब पागल है ये <laughs> इसको, हाँ एक्चुअली मिधास सर ये चीज़ बोलते हैं कि तेरे को तो ना एक आध दिन आरटीओ वाले या क्राइम वाले तेरे को पूछेंगे, हाँ भैया हमने गाड़ी देखी थी क्या ऐसे जाती हुई, खाली ऐसे ही याद हो जाता है। तुम लोग बोलोगे बोस्ट कर रही है, कभी मुझसे जब आमने सामने मिलोगे तो देख लेना, देख लेना, ये पूछ लेना, वरना आजू बाजू के लोगों से किसी दिन रैंडम मिधास सर से, उनको तो पता भी नहीं है मैं तुमसे ये बात कर रही हूँ, उनसे पूछ लेना कि मैम ऐसा पागलपन करती है तो देखना वो हाँ बोलेगा। कहीं पे भी सड़क में कोई गाड़ी दिख गई, कहीं हम गुपचुप खा रहे हैं, कभी जब जमाना होता था कि गुपचुप खा रहे हैं, जब अच्छे दिन थे, जब कोविड नहीं था, तो कहीं खा रहे हैं, अरे ये उसकी गाड़ी गई, हाँ ये इसमें वो बैठे लोग, वो उनकी गाड़ी है, मुझे ये पता है कि कोई भी बैठा हो पर ये है उस घर की गाड़ी। एक्चुअली इतना ज़्यादा ट्रेन हो जाता है आपका ब्रेन कि फ़ोन नंबर्स याद हो जाते हैं, फ़ोन नंबर्स एक निश्चित फ्लो में आपको याद हो जाते हैं, हाँ, ये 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 इसका नंबर है। ऐसा होता है हमारा दिमाग नहीं, हमारे ब्रेन के पास इतनी पावर है और हम उसको इतने से में छोड़ देते हैं। एक्सप्लोर करना चालू करो, देखना ऐसा हो जाएगा ना कि तुम लोगों के साथ ना ट्रांसफॉर्मेशन होगा और तुम उसको मतलब सोचोगे कि हमारे साथ क्या हो रहा है, इतना खतरनाक होता है। ऐसी चीज याद आती है, हाँ ये मोबाइल फोन का चार्जर उस वाले इधर पे लगा हुआ है, ये चीज यहाँ पे टंगी हुई है, मम्मी ने पूछा नारियल तेल कहाँ है, हाँ फ्रिज के ऊपर वो ब्लू डब्बे के बाजू में जो डब्बा रखा है ना वहां पे रखा हुआ है। ऐसा होता है एक्चुअली, ऐसे हमारा ब्रेन रिएक्ट करने लगता है। कुछ नहीं, सिर्फ ऑब्जर्व कर रहे हैं, दैट्स इट। क्योंकि ऑल द इंफॉर्मेशन जो भी हमारे आजू बाजू चल रहा है दैट इज इंफॉर्मेशन। ब्रेन यही सोचता है ये इंफॉर्मेशन है, डालो अब अंदर उसको, समझ में आ रहा है। एंड देन अल्टीमेटली जब भी कभी कुछ पढ़ो तो बाजू में देखो, हर एक का ब्रेन का कॉन्स्टिट्यूशन या किसी चीज को याद करने का तरीका अलग भी हो सकता है। हम हर कोई अलग है। देखो ये पांच उंगलियां एक सी हैं क्या? एक इंसान के हाथ में जब पांच उंगलियां एक सी नहीं है तो क्या हम सब एक से हो सकते हैं? नहीं, हमारा टाइप, हमारा स्टाइल डिफरेंट हो सकता है। तो कभी भी ना अपने स्टाइल में, जैसे मैं अपने स्टाइल में पढ़ाती हूँ, मिधा सर अपने स्टाइल में पढ़ाते हैं, साहिल सर अपने स्टाइल में पढ़ाते हैं, ये हमारा खुद का डेवलप किया हुआ स्टाइल है। डेवलप भी क्या, बस वो अंदर से आता है कि हाँ हम ऐसे ही पढ़ाते हैं, हमारा नेचर ऐसा है। तुम्हारा भी नेचर हमसे अलग होगा, तुम्हारा किसी चीज़ को समझने का तरीका भी तो अलग हो सकता है। इसमें हम एडमेंट तो नहीं हो सकते, नहीं जैसा मैंने बोला है बस तुम्हें वैसा ही पढ़ना है या वैसा ही समझना है।
ऐसा तो नहीं कह सकते। जैसे अभिजीत सर है, अभिजीत सर जो आपको सीएमए पढ़ाएंगे वो भी बहुत बहुत इंटेलिजेंट सर, इतनी सारी इंफॉर्मेशन, वो इतने इंटेलिजेंट, उनको इतना इन डेप्थ नॉलेज है अपने सब्जेक्ट का, मैं तुमको क्या बताऊं। जब पढ़ोगे तब समझेगा कहाँ से समझ लिया इतना। उनका तरीका अलग है, वो प्रैक्टिकल वाले टीचर है, हम लोग लॉ वाले टीचर हैं। तो अपनी लैंग्वेज में अपने तरीके से क्रक्स को हमेशा लिखने की आदत डालो। जो मैं तुम्हें हमेशा कहती हूँ ना कि शॉर्ट हैंड नोट्स लेते चलो, वो इसलिए कहती हूँ तुम किस तरह से पीस ऑफ इंफॉर्मेशन को डिवाइड करते हो और लिखते हो, ये तुम्हें अवेयरनेस होनी चाहिए। जैसे मुझे मेरे बारे में है, मिधाज सर को मिधाज सर का स्टाइल पता है, साहिल सर को साहिल सर का स्टाइल पता है, आशुतोष सर को आशुतोष सर का, सबको हमारा स्टाइल पता है कि हम किस तरह से नोट करते हैं चीज़ों को। सुधीर सर को देखोगे तो वो अलग ही लेवल पे खेल रहे होते हैं, वो अलग तरीके से इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करते हैं। और जो आदित्य सर जो टेक हेड है, मतलब ब्रेन है पूरे आईटी जो सब कुछ चल रहा होता है, वो तो मतलब वो अलग ही गॉडली लेवल पे चल रहे होते हैं। हम सोच भी नहीं पाते अच्छा इंफॉर्मेशन को ऐसे भी स्टोर किया जाता है। हर एक का अपना अपना तरीका होता है, आप अपना तरीका ढूंढ के निकालो कि आपका कौन सा टाइप है इसमें। इसके लिए क्या ज़रूरी है कि आप क्रक्स नटशेल में क्या समझ में आता है उसको ढूंढो, उस चीज़ को लिखने की आदत डालो। तुमको देखना ड्रास्टिक चेंज होगा तुम में, चीज़ों को समझने में और चीज़ों को लंबे समय के लिए रिटेन करने में। हमें ये चीज़ याद करनी है, इसको जिदाओ मत, let the thing happen automatically to you, वो उसको ऑटोमेटिकली होने दो और वो होगी, वो होगी। जैसे अगर हम ज़्यादा का खाएंगे तो ऐसा बोलते हैं कि अरे यार देखो मोटा होना है इसीलिए हम मोटे हों, ऐसा हो जाता है। खाना खाओ मस्त पिज़्ज़ा पेस्ट्री खाओ, ऑटोमेटिकली अपने आप मोटे हो जाओगे, जैसे हम हुए पैंडेमिक में, वैसे ही यहाँ पे भी है। कोई जोर ज़बरदस्ती मत करो। जब अपन रिलैक्स होके खाते हैं तो क्या होता है बॉडी में, आ, फूकते जाओ, ऑटोमेटिकली होता है ना कि ज़बरदस्ती करनी पड़ती है शरीर के साथ। अरे यार पिज़्ज़ा खाने का मन तो नहीं हो रहा, खाना पड़ रहा है, सब खुशी खुशी खाते हैं। हाँ, ये मत बोलना कि नहीं हमें खाना पसंद नहीं, सब खाते हैं, सबको अच्छा लगता है पिज़्ज़ा ये सब गुपचुप चाट। मन हो गया, गलत हो गया, गलत एग्जाम्पल दे दिया। तो उसका रिजल्ट क्या होता है, रिलैक्स होके खा रहे हैं पड़े पड़े, अपने आप फूक जाते हैं। बस यहाँ पे भी वही होगा, छोड़ दो अपने आप को, अपने आप तुम धीरे धीरे चीज़ें रिटेन होनी चालू हो जाएंगी। ठीक है, इसके अलावा ये तो हो गया जो तीन चीज़ें जो मुझे लगती है प्रिंसिपल अच्छी तरह रटने के लिए, कोई भी चीज़ रटना क्या मतलब कोई भी चीज़ एब्जॉर्ब करने के लिए, एक तो ये करो। उसके बाद एक और आदत डालोगे, कचरा फिल्टर करो। क्या करो बताओ, चलो सब बताओ मैंने क्या बोला, कचरे को फिल्टर करो। Now what is कचरा हियर? लगान वाला कचरा नहीं बोल रही हूँ, लगान वाला नहीं। यहाँ पे जब मैं कह रही हूँ फिल्टर, जब मैं कह रही हूँ फिल्टर करना है इंफॉर्मेशन को, कई सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो मैं Students के साथ देखती हूँ या तुम्हारी उम्र में जो बहुत ऑब्वियस है होना। किसी फ्रेंड से झगड़ा हो गया, मे इट बी बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड और कोई भी स्पेशल पर्सन, कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन, किसी के साथ कुछ हो गया तो आप उसमें कर रहे हैं पंचायत। तुमको क्या करना है? उनके वहाँ हो गया, वो आंटी अंकल से झगड़ ली, वो उस रास्ते में कोई गिर गया, जब तक वो तुम, तुम्हारे सामने तुम उसकी हेल्प नहीं कर सकते तब तक कोई ज़रूरत नहीं है इन सब पचड़ों में पड़ने की। इतना कुछ नहीं हो रहा है ज़िंदगी में जिसके कारण एकदम पढ़ाई से डेविएट हो गए। एक स्टूडेंट था, वो मेरे पास आया, बोला मैम अटेम्प्ट नहीं दे पाऊंगा। मेरे को लगा कोई बहुत सीरियस इश्यू होगा। मैंने पूछा, ये ट्रू स्टोरी पे बेस्ड है, मैं नाम नहीं ले सकती पर ये सच्चाई है, मेरे पे विश्वास अगर करते होगे तो। उसने मुझे क्या रीज़न दिया पता है? उसके दो दोस्तों का झगड़ा हो गया था। आई मीन सीरियसली, सच्ची घटना पे आधारित है ये। इस धारावाहिक में दिखाए गए सारे पात्र सच असली हैं और ये सारी बात सच है, मैं मजाक नहीं कर रही हूँ, ये ट्रू स्टोरी। क्योंकि उसके दो दोस्तों का झगड़ा हो गया तो उसको मीडिएटर बनना पड़ा, सुलह करानी पड़ी ना, सुलह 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 कराने के चक्कर में उसके पंद्रह दिन वेस्ट हो गए, तो वो रिविजन नहीं कर पाया, तो पेपर नहीं दे पा रहा है। अटेम्प्ट, आप अपना अटेम्प्ट मिस कर रहे हो, छः महीने, रिजल्ट मिला के आठ महीने। आर यू सीरियस? ये हुआ है कसम से। मेरा मुंह देखो, आंखें देखो, सच बोल रही हूँ मैं। मेरे को ऐसा लग गया, मैंने कहा भाई इज दिस फॉर रियल? सच्ची में हो रहा है? चूटी काटी मैंने, अच्छा नहीं नहीं सच्चाई में हो रहा है। कुछ नहीं था, हम अपने आप को सिर्फ रीजंस देते हैं। एग्जैक्टली अविश्रांत आर्बिट्रेटर बना था वो। आर्बिट्रेटर भी नहीं बोलना चाहिए, कंसिलिएटर। वो कंसिलिएटर है जो मतलब फ्रेंडली, जो एक जो कंसिलिएट कराते हैं, मैटर को सॉल्व करते हैं, मीडिएट करते हैं, उन्हें कंसिलिएटर कहा जाता है। आर्बिट्रेटर वो होते हैं जो लीगली अपॉइंटेड किए जाते हैं कोर्ट के द्वारा। तो वो कंसिलिएटर बन के वहाँ बीच में गया। अच्छा मुद्दे की बात सुनो, यहाँ बात खत्म है, अपन पंचायत करेंगे, अभी यहाँ मुद्दे खत्म नहीं हुआ। क्या हुआ बताओ? वो उसने पेपर भी नहीं दिया और उनका झगड़ा भी खत्म नहीं हुआ, तो इससे अच्छा तो झगड़ा ही सेटल नहीं कराते। और या तो अब अगर करना ही था तो फिर झगड़ा ही सॉल्व करा लेते, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। तो ये सारी चीज़ों में खाली का दुख हो रहा है, आज हम उदास हैं तो हम दिन भर रो रहे हैं, ये सारी चीज़ें ना सब खत्म हो जाती हैं, कुछ नहीं, ये कुछ काम नहीं आता, ये सब चीज़ें धीरे से सेटल हो जाती हैं। पेपर के टाइम के बीच में कुछ नहीं आना चाहिए और अपनी हेल्थ का बहुत ख्याल रखना चाहिए। आप अच्छा खाइए, एक्सरसाइज करिए थोड़ा बहुत, जितना भी आपको लगता है, ताकि आपका ब्रेन एक्टिव रहे। ऐसा आदत डालो, जितना ज़्यादा आपकी बॉडी फिट रहेगी उतना ज़्यादा आपका ब्रेन फिट रहेगा, ये बात याद रखना। तो थोड़ा एक्सरसाइज कर लो, अच्छा खाना पीना खाओ, मस्त खाओ पियो, इतनी अच्छी लाइफ है, अच्छी तरह उसको बिताओ। और एक तुम्हारा कर्तव्य है, एक ही काम है अभी, पढ़ाई करना, उसको अच्छी तरह कर लो। मुझे कमिंग जून अटेम्प्ट में तुम लोग पास चाहिए। क्या चाहिए? पास, वो भी अच्छे मार्क्स से, अच्छे मार्क्स से पास चाहिए। अब ये जून अटेम्प्ट है, कुछ बच्चों का दिसंबर अटेम्प्ट भी होगा, whatever may be the attempt का टाइम, पर जब तक अटेम्प्ट आए तब तक आप प्रिपेयर हो जाने चाहिए। मिसाइल की तरह रेडी है, जब बोलो चले जाएंगे। समझ में आया? दिमाग को ट्रेन करो। तुमको लगेगा कि यार एक घंटा आज हमने सिर्फ ये बात करी, मेरी कही हुई बात को ना सच में सोचना कि मैंने तुमसे क्या बोला इतनी देर। मैं ये वीडियो ना एक्चुअली अब सोच रही हूँ मैं यूट्यूब में डाल दूंगी ताकि तुम इसको बार बार देख सको। जितनी बार लगे उतनी बार देखना, पर सच में सोचना कि इनने 45 मिनट हमसे क्या कहा, ऐसा क्या इनके लाइफ के एक्सपीरियंसेस का निचोड़ होगा जो आज ये हमको बता रही हैं। And I have proof for each and every incident. ये हर चीज़ मैंने अपने ऊपर इस्तेमाल करके देखी है, किसी और का एक्सपीरियंस नहीं बता रही हूँ मैं, मेरे खुद का एक्सपीरियंस बता रही हूँ। चाहे जब मैं सी एस कर रही थी, बी कॉम कर रही थी, एल एल बी कर रही थी, एम ए इकोनॉमिक्स कर रही थी, या एम ए पॉलिटिकल साइंस किया, या एम कॉम किया, या एम ए इंग्लिश किया, या डिप्लोमा किया, जो भी किया, ये पूरे दौरान, या जो बोल लो मैंने 9 साल एम्प्लॉयमेंट या प्रैक्टिस के बिताए हैं, या 9 साल जो मैंने बच्चों के साथ अभी तक इन्वेस्ट किए हैं, उन सब का निचोड़ बता रही हूँ एक बार में 45 मिनट्स में जो तुमको बताया। समझ में आया? और आखिरी चीज, आज, आज, आज ही करोगे तुम लोग ये अब, ताकि कल संडे को सोच सको दिन भर कि हम कहाँ पहुंचना चाहते हैं और कहाँ हैं। हमेशा सुना है नॉर्मेटिव और पॉजिटिव के बीच में फर्क होता है, इकोनॉमिक्स में हर एक ने प-, प-, पढ़ा है ये। पॉजिटिव क्या होता है, व्हाट इज, एंड नॉर्मेटिव क्या होता है, व्हाट ऑट टू बी। तो जो भी ऑट टू बी है ना, जो भी बनना चाहते हो, करना चाहते हो, कहीं लिखो, लिखो, कहीं पे लिख लो ऐसा अपने नाम के आगे, अपने प्राइवेट स्पेस में, अपनी वार्डरोब में, वार्डरोब के अंदर चिपका लो, अपनी किसी प्राइवेट कहीं किताब में लिख लो अपने नाम के आगे, ये पब्लिक प्लेसेस में नहीं, इंस्टाग्राम फेसबुक में कहीं पे भी ये ओवर एक्टिंग नहीं करना जब तक तुम उसको डिजर्व करके एलिजिबल ना हो जाते यूज करने के लिए। पर अपने किसी प्राइवेट से प्राइवेट स्पेस में जहाँ पे तुम्हें पता है कि तुम अपने आप को उस नाम की तरह देखना चाहते हो, अपने नाम के आगे वो चीज़ लगा लो, ये करो। और साथ में करोगे अपना स्वॉट, तुम्हारी खुद की स्ट्रेंथ क्या है, तुम्हारी वीकनेस क्या है, तुम्हारे लिए अपॉर्चुनिटीज क्या क्या है। मतलब अगर तुम्हारी स्ट्रेंथ और वीकनेस के बेसिस पे तुम्हारी एक्सटर्नल जो तुमको चीज़ें होती हैं, जैसे तुम्हारे लिए आने वाली अपॉर्चुनिटीज और तुम्हारे तुमको जो सराउंड करते हैं ऐसे थ्रेट्स, इन्हें लिखो एक जगह कि तुम्हें किन किन चीज़ों से डर लगता है, क्या ऐसी चीज़ें हैं। जैसे कोई ऐसा कहते हैं कि मैं, मैं बहुत ज़्यादा छोटी छोटी बातों को लेकर उदास हो जाता हूँ या हो जाती हूँ, लिखो उसको, उसको अपनी स्ट्रेंथ बनाओ, कन्वर्ट करो। अगर वो तुम्हारी वीकनेस बन के सामने आ रहा है, वो तुम्हारे लिए थ्रेट की तरह एक्ट कर रहा है, तो तुम्हें पता है प्रॉब्लम भी क्या है और सोल्यूशन पे एक्ट भी नहीं करना है, तो ये तो बहुत ही गलत बात है भाई। तुमको क्या क्या अपॉर्चुनिटीज तुम्हारे सामने हैं भाई, किसी के घर में कोई सीनियर्स जो हैं या जो उनके फैमिली मेम्बर्स हैं वो कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं, तो उनसे उनके सजेशन मांगो या उनको उनकी बात सिर्फ सुनो। या तुम्हारे आजू बाजू हम लोग हैं, हम तुम्हारे टीचर्स हैं, तो हमसे बात करो कभी उस बारे में लेके। तुम्हें लगता है कि तुम्हें कोई और ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही है तुम्हारे आजू बाजू, तो कैसे तुम उसे ग्रैब कर सकते हो, कैसे ये चीज़ तुम्हारे लिए आगे वर्क कर सकती है, और उसके साथ साथ तुम्हारी स्ट्रेंथ क्या और तुम्हारी वीकनेस क्या, इसको पता करो। जैसे मुझे पता है मेरे लिए स्ट्रेंथ वीकनेस ओटी क्या है, ये मुझे पता है बहुत अच्छी तरह, और ये एक बार नहीं, हर 10 से 15 दिन में मैं रिवाइज करती हूँ अपने आप को कि मेरे में क्या बदलाव आया, क्या चीज़ मेरे अंदर अच्छी हुई और क्या चीज़ मैंने ख़राब की। कभी डांट पड़ती है तो सुधर जाते हैं, कभी ये लगता है कि यार समय नहीं था, समय क्यों नहीं था, क्यों टाइम मैनेज नहीं कर पाए ये काम करने के लिए, गलत हुआ, नहीं होना चाहिए था ऐसा। समझ में आता है कि ये गलती थी हमारी। समझ में आया? इस चीज़ को करो, प्रायोरिटाइज करो कि तुम्हें पहली बात तो करना क्या है, लिखो कहीं पे एक जगह पे, एम बनाओ कि हाँ यहाँ तक पहुंचना है। भाई नॉर्मेटिव जब होगा तब तो पॉजिटिव से बढ़ेंगे ना आगे। नॉर्मेटिव ही नहीं है कि what you want to become, what ought to be the situation, क्या होनी चाहिए थी सिचुएशन, जब वो ही नहीं पता है तो पॉजिटिव से कभी छूट ही नहीं पाएंगे, निकल ही नहीं पाएंगे। समझ रहे हो? ये चीज़ करो, इस इन चीज़ों की आदत डालो, देखना तुम अपने अंदर 20 से 25 दिनों में ट्रांसफॉर्मेशन दिखना चालू हो जाएगा। होता है तुम्हें, तुमको, तुम अभी भी मेरे पे बिलीव नहीं करोगे कि नहीं यार ये मैम ऐसा कह रही हैं कि हम चीज़ें एब्जॉर्ब करने लग जाएंगे। 15 दिन बाद फर्क देखना, पर जैसा कह रही हूँ वैसा करना पड़ेगा।
जो तुम बोलोगे कि बिना ये चीज़ें प्रैक्टिस किए फिल्टर करके इंफॉर्मेशन को एक्सेप्ट करो, नहीं, जो फालतू चीज़ें हैं छोड़ दो, उनको अपने ऊपर इतना हावी मत होने दो। चीज़ों का क्रक्स देखो क्या है, अपना बनाओ, अपने नोट्स बनाओ, लिखो जितना पॉसिबल है। अभी बच्चे हो अभी तो कर ही सकते हो, स्टडी मटेरियल पढ़ रहे हो, कोई भी चीज़ पढ़ रहे हो तो चील की तरह सोचो, ऐसा करना है, अब ये करना है, इस चीज़ को छोड़ देना है, रहने दो, इसको बाद में करेंगे। इसे एक ऑर्गेनाइज्ड वे में काम करो, स्केड्यूल बना के काम करो। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली रीडिंग की आदत डालो। रीडिंग मतलब यहाँ पे सिर्फ ऐसा नहीं, चीज़ों को पढ़ने की, एक्सेप्ट करने की, जैसी वो तुम्हारे सामने आ रही हैं उनको ज़्यादा रोको मत, ठीक है। किसी को कोई डाउट है तो पूछो मुझसे, किसी को और कोई प्रॉब्लम है तो पूछो। प्रवचन इतना ज़्यादा हो गया कि सब इधर उधर हो लिए शायद, या तो बहुत बहुत ज़्यादा ही दिमाग में सोचना चालू कर दिया है कि नहीं ये बात तो ठीक बोल रही है। Thank you Harshila. Module का डाउट था कुछ और। मैम व्हाट अबाउट बुक्स? जिन जिन्हें रजिस्ट्रेशन कर लिया है executive का, उनकी बुक्स आईसीएसआई से आएगी। हो सकता है it will really help us ma'am. Yes, जिन जिन की, जिन्हें रजिस्ट्रेशन किया है उनका तो किताबें आ जाएंगी आईसीएसआई से। आपको अब देखो इसमें ना दो चीज़ें हैं। अब आईसीएसआई से तुम्हें कौन सी बुक रिसीव होती है ये भी एक क्वेश्चन मार्क है। देखो एडिशन ना, प्रिंट के एडिशन बदलते चले जाते हैं आईसीएसआई में। जैसे जो लास्ट बुक था एडिशन वो था फेब्रवरी, उसके बाद शायद लेटेस्ट में आया है नवंबर एडिशन का बुक आया है, ठीक है। ऐप में, हमारे ऐप में सारी आईसीएसआई के मॉड्यूल्स हमने डाल दिए हैं। मैं आज एक बार चेक कर लूँगी कि वो अपडेटेड है कि नहीं है। वैसे वो अपडेटेड मॉड्यूल्स डाल दिए गए हैं, ठीक है। तुम्हारी बुक्स तुम्हें तभी रिसीव होंगी जब तुम executive का रजिस्ट्रेशन करा लोगे, वो भी उसके एक महीने बाद। एक से डेढ़ महीने लग जाते हैं, कई बार बीस दिन में भी आ जाती है, पर डिपेंड करता है पैंडेमिक की सिचुएशन क्या है, क्योंकि अभी माहौल थोड़ा दूसरा चल रहा है। दूसरा आपके रहने का एरिया क्या है। जो लोग कहीं इंटीरियर में रहते हो वो चाहे तो अपनी किताबें यहाँ अकेडमी के एड्रेस पर मंगा सकते हैं, ठीक है। तीसरी चीज़, विशेष ने कुछ एक डाउट पूछा था बीच में, एक मिनट एक मिनट, कहाँ गया भाई? मैम स्टडी मटेरियल आईसीएसआई से आएगा क्या? बिल्कुल आएगा, आईसीएसआई से ही आएगा स्टडी मटेरियल। जो आपको स्टडी मटेरियल जो मॉड्यूल का पार्ट बनते हैं वो आपको आईसीएसआई से आता है। यहाँ से आपको नोट्स अभी ऐप में अपलोड हो रहे हैं, पर थोड़ा समय बीतने दो, हड़बड़ाओ मत। फिर वही कह रही हूँ, अभी जब मैं ये बता रही थी तब तुम कुछ और सोचने लग गए थे।
डरो मत, घबराओ मत, आईसीएसआई का स्टडी मटेरियल आएगा, हम भी तुम्हें नोट्स की हार्ड कॉपी का प्रिंट देंगे, पर थोड़ा आगे तो बढ़े। चार चार पाँच पाँच पन्ने का print out will not serve any purpose. तुम्हें बुक मिलेगी आधे आधे भागों में, तब तक आपको ऐप के थ्रू पढ़ना है। थोड़ा दस पंद्रह दिन बीत जाने दो, दिसंबर एंड तक तुम्हें तुम्हारे नोट्स की हार्ड कॉपी मिलनी चालू हो जाएगी। ठीक है, इसके अलावा बताओ क्या डाउट है? बुक का डाउट है विश्रांत, मैं तुम्हें कल बता दूंगी। और बताओ किसको और इससे क्या रिलेटेड डाउट है? जिन्हें रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, कल क्लास है, कल संडे है, वैसे तो कल क्लास नहीं होगी, पर अगर हुई तो हम लोग नोटिफिकेशन डालेंगे। कल का जो नोटिफिकेशन रहेगा वो थोड़ा एडवांस में पड़ेगा सुबह। कल हमारे भी कुछ पर्सनल काम रहते हैं, संडे का एक ही दिन मिलता है, तो अगर कोई ऐसा मुझे लगता है कि सारा काम लाइन अप हो जाता है, कुछ इतनी तकलीफ नहीं होती है, तो definitely I take the class. ठीक है। और अगर ऐसा होता है कि मैं बिजी रहती हूँ, ऑक्यूपाइड रहती हूँ, सर तो नहीं लेंगे क्लास मेधास सर, मेरे को ऐसा है कि मैं ले लूँ क्लास एक अगर टाइम मिल गया तो, अगर ऐसा रहता है तो definitely I will update it in the morning. ठीक है, सुबह के टाइम बारह के पहले अपडेट कर दूंगी और एक दो घंटे का टाइम मैं कोशिश करूंगी कि आपको दे सकूँ। ठीक है, और बताओ क्या डाउट है? अगर कोई डाउट नहीं है तो जो मैंने आज बोला उसके बारे में सोचो। ठीक है, मैं सेशन एंड कर रही हूँ, इससे पहले भूल जाओ कि मैंने क्या बोला था। कोशिश करो इस चीज़ को एब्जॉर्ब करने की। अगर बनाना चाहते हो तो बना भी सकते हो, ये लो बना लो। अगर ऐसा सोच रहे हो और अगर अपने तरीके से, क्या था यह विश्रांत? अच्छा हाँ <laughs> ठीक है, चलो I am ending the session now. Patient listening के लिए मैं थैंक यू बोलती हूँ कि सब लोगों ने अच्छे बच्चों की तरह सुनी पूरी बात। ये बहुत ज़्यादा एक रिक्वायर्ड एक सेशन था ये। ठीक है, चलो okay, thank you. I am ending the session now. करो ये प्रिपरेशन करो, फिर मुझे बताओ, अगर कुछ लगता है तो मुझे व्हाट्सएप कर देना। ठीक है, थैंक यू।